स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि किस तरह से HTML जो हाइपर टेक्स्ट लिंक है, लैंग्वेज है, इसको किस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं अपने प्लेटफॉर्म विजुअल स्टूडियो पर। सबसे पहले आपके सामने नज़र आ रहा है डेस्कटॉप मेरा। डेस्कटॉप पे मैं राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे न्यू का ऑप्शन आ रहा है, न्यू पे क्लिक करके न्यू फोल्डर बना लूँगा मैं। इसका नाम मैं दे दिया माई ऐप। ओके, इस फोल्डर का नेम माई ऐप है। डबल क्लिक करा फोल्डर पर, यहाँ पे स्टूडेंट्स देख रहे हैं आप ऊपर सर्च मैं देखें यहाँ पर नज़र आ रहा है, इस पर एक दफ़ा क्लिक करा, सब सेलेक्ट एक साथ हो गया मेरे फोल्डर्स। इस पर मैं लिखा C M D, command line interface, जो हमने पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। सी एम डी लिखा और इसको एंटर दबाया तो मेरे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो गया। हुआ क्या, डायरेक्ट मैं अपने फोल्डर में चला गया। या तो एक और ऑप्शन है कि सी एम डी पर जाकर आप C D C M D पे जाकर आप खुद एक फोल्डर बना सकते हैं, M K D I R make directory से फोल्डर बन जाएगा, और सी डी चेंज डायरेक्टरी से आप उस डायरेक्टरी में चले जाएंगे। जैसे मैं अब जाने वाला हूँ सी डी माई ऐप, देखिए माई ऐप, माई ऐप आ गया यहाँ पर। अब स्टूडेंट्स मैं विजुअल स्टूडियो कोड पे जाऊंगा, C O D E code dot space दिया और डॉट लगाया मैंने, C O D E code space dot, enter दबाया। स्टूडेंट्स ये प्लेटफॉर्म क्रिएट हो गया मेरे पास विजुअल स्टूडियो कोड का। यहाँ पे देखें आप ओपन एडिटर्स के नीचे माई ऐप का मेरा फोल्डर आ रहा है। फोर ऑप्शंस हैं, new file, new folder, refresh explorer and collapse folders in explorer. अभी हम कुछ भी नहीं पढ़ेंगे, जस्ट न्यू फाइल पर क्लिक करेंगे। तो मैंने न्यू फाइल पर क्लिक कर दिया। याद रखना है स्टूडेंट्स, HTML की जो एक्सटेंशन है वो याद रखनी बहुत ज़रूरी है। मैंने क्या लिखा, H T M L dot sorry index I N D E X index dot H T M L. Index की जगह कुछ भी आप लिख सकते हैं, आप अपना नाम भी लिख सकते हैं, but dot H T M L इसकी जो है हमारे पास एक्सटेंशन है जो बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर आप वर्क नहीं कर सकते आगे। एंटर दबाया, मेरे पास ये खुल कर आ गया। स्टूडेंट्स जब आपने स्निपेट्स डाउनलोड करे थे तो वहाँ पर आपको एक बेनिफिट बहुत अच्छा मिलता है कि आपको ज़्यादा यहाँ पर लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। शॉर्ट कीज़ हैं जिनकी बेसिस पे जितना वर्क फास्टर होगा उतना ज़्यादा बेटर होता है, ठीक है। प्रोग्रामिंग में मैंने शिफ्ट, शिफ्ट दबाया, और एक्सक्लेमेशन मार्क वन पर है exclamation mark shift exclamation mark plus एक साथ इनको मैंने प्रेस करा। ये देखिए मेरे पास शो हो रहा है। इसको क्लिक करा मैंने तो मेरे पास पूरा का पूरा एनवायरनमेंट सेट हो गया। डॉक डॉक्यूमेंट टाइप फ़ाइल मेरे पास HTML की आ गई। हेड्स आ गए। अभी यहाँ पे मैं आपको सब बताऊँगा कि हेड क्या होता है, टाइटल्स किसे कहते हैं, बॉडी क्या होती है और एट्रीब्यूट्स जो थे हमारे टैग्स किस तरह से वर्क करते हैं। स्टूडेंट ये टाइटल है। टाइटल मैंने रखा है मेरा माय ऐप के नाम से। बॉडी के अंदर आया मैं, बॉडी में मैंने लिखा, अभी स्टार्ट में फ़िलहाल मैं ऐसा करता हूँ, हेडिंग लिखा लिखते हैं, सही है, H one H one show हो रहा है, मैंने जस्ट एंटर दबाया तो खुद मेरे पास पैरेंथेसिस क्रिएट हो गया, मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यहाँ पे लिखूंगा this is my first website. अब सेव करना है स्टूडेंट्स, कंट्रोल प्लस एस, वापस से मैं बोल रहा हूँ कंट्रोल प्लस एक्स आपने प्रेस एक साथ करा तो मेरा मेरी फाइल सेव हो गई और नज़र भी आ रहा होगा। मैं आपको वापस एक और चीज़ कर दिखाता हूँ। स्टूडेंट्स देखिए ऊपर डॉट आ रहा है वाइट कलर का, इससे पता चलता है कि अनसेफ है। ये देखिए यहाँ पर भी ओपन एडिटर्स में भी शो हो रहा है one unsafe file. But work करने से पहले हमें सेव करना ज़रूरी है अपने डॉक्यूमेंट को, वरना तो वर्क नहीं करेगा आगे। तो मैंने कंट्रोल एस दबाया तो देखें अनसेफ फाइल का ऑप्शन चला गया यहाँ से। अब चलें चलते हैं हम वापस से डेस्कटॉप पर अपने माई ऐप पर आया। अच्छा स्टूडेंट्स, अगर आपके पास गूगल क्रोम होगा तो गूगल क्रोम यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे क्योंकि मेरे पास मोजिला फायरफॉक्स है तो मैंने करा क्या, मोजिला फायरफॉक्स पे डबल क्लिक करा। स्टूडेंट्स ये देखें मेरे पास ये एक वेबसाइट के नाम से शो हो गया है मुझे, my very first website. Okay, तो इस तरह से फर्स्ट वेबसाइट आपने क्रिएट कर ली, कंग्रेचुलेशंस। तो नेक्स्ट हम वीडियो में देखेंगे किस तरह से हम पूरा एनवायरनमेंट, किस तरह से एक अच्छी वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं, सारे टेक्स्ट पढ़ेंगे। अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।